Good morning students, welcome to class third EVS. In this we study read about the leaves. Leaves are also called the food factory or kitchen of the plant. Man जहाँ अपना खाना बनाता है उस रूम को किचन कहा जाता है। सेम ऐसे ही जहाँ पे प्लांट्स अपना फूड बनाते हैं उस जगह को food factory या किचन कहा जाता है। तो प्लांट्स अपना फूड बनाते हैं लीफ के अंदर, तो लीव्स उनकी food factories हो गई। अब वो प्लांट कैसे फूड बनाता है उसके बारे में हम यहाँ पे पढ़ेंगे। जिस प्रोसेस से एक प्लांट अपना खाना बनाता है उस प्रोसेस को बोलते हैं फोटोसिंथेसिस। क्या बोलते हैं? फोटोसिंथेसिस। अब फोटोसिंथेसिस नाम क्यों पड़ा? क्योंकि फोटो मीन्स होती है लाइट। लाइट के प्रेजेंस में कोई चीज़ बनाना, सिंथेसिस करना, उसको बोलते हैं फोटोसिंथेसिस। मीन्स यहाँ पे लीव्स लाइट, सन की लाइट में, सन की लाइट के प्रेजेंस में अपना फूड बनाती है, तो इस प्रोसेस को हम बोलते हैं फोटोसिंथेसिस। ये लीफ है, लीफ का कलर होता है ग्रीन। लीफ का कलर ग्रीन होता है क्लोरोफिल के कारण, तो क्लोरोफिल लीव्स के अंदर होता है और सनलाइट सन से मिलती है, वाटर सॉइल से मिलता है और कार्बन डाइऑक्साइड गैस एयर से मिलती है। ये फोर चीज़ें मिलकर के और लीव्स के अंदर खाना बनाने का काम करती हैं। तो ग्रीन प्लांट्स होते हैं वो अपना फूड लीव्स के अंदर बनाते हैं, उसी प्रोसेस को फोटोसिंथेसिस कहते हैं। So read about this. Green plants make their own food in the presence of sunlight, water, carbon dioxide and chlorophyll. जो ग्रीन प्लांट्स होते हैं वो अपना खाना खुद बनाते हैं सन की लाइट में, वाटर से, कार्बन डाइऑक्साइड गैस और क्लोरोफिल से। Leaves get water from soil. Leaves को वाटर मिलता है सॉइल से। कैसे? प्लांट्स की जड़ें होती है, रूट होती है, वो रूट सॉइल में से वाटर को सक करती है और लीव्स को दे देती है। Then chlorophyll is the green pigment present in the plant. और क्लोरोफिल होता है ग्रीन कलर का पिगमेंट जो लीव्स के अंदर प्रेजेंट रहता है। It makes a plant appear green, और इसी के कारण प्लांट ग्रीन कलर के दिखाई देते हैं। Leaves make food for plant, और लीव्स प्लांट्स के लिए खाना बनाती है। The process by which plant make their food is called photosynthesis. जिस प्रोसेस से प्लांट्स अपना खाना बनाते हैं उसको फोटोसिंथेसिस कहते हैं। Leaves make food in day time. Leaves अपना खाना दिन में बनाती है क्योंकि दिन में उनको सनलाइट मिलती है। Leaves also help the plant to breathe.
और लीव्स प्लांट्स को हेल्प करती है ब्रीदिंग करने में भी, क्योंकि उसके अंदर स्टोमेटा प्रेजेंट होते हैं। तो ये पता चला आपको कि लीव्स खाना कैसे बनाती है? फोटोसिंथेसिस से। फोटोसिंथेसिस में क्या क्या चीज़ें ज़रूरी होती है? फोर चीज़ें। कौन सी? सनलाइट कहाँ से मिली? सन से। वाटर कहाँ से आया? सॉइल से। कार्बन डाइऑक्साइड गैस कहाँ से मिलती है? एयर से। क्लोरोफिल वो तो पहले से ही रहता है लीव्स में। तो ये फोर चीज़ें मिलकर के और प्लांट के लिए खाना बनाती है, उसी को हम कहते हैं photosynthesis. So read it and learn it. Thank you.